हालो गाइस वल्कम बैक टो मैं टो चैनल पूलिस वाला राइड है तो गाइस आप देख रहे हो मेरा गोवा का व्लॉवा तो गाइस फिल्हाल हम बाई प्लेन चा रहे है अभी गोवा के लिए तो यहां से उपर जो व्यू आ रहा है बहुत बढ़िया वह सम नजार जो देख किया गया है तो जल्दी से पहले तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और वीडियो कैसा लागा वह हमें कॉमेंट में जाके बताईए गाइस तो कैसा रहा वीडियो तो गाइस देखे यह कितना बढ़िया नजारा है जो आप देख रहे हो तो फिल्हाल तकरीबन एक से सवा गंड़ा हमें लगा आने से तो हमारे सुरत से वैसे 900 किलमटर है लेकिन फिर भी प्लैन में आना काभी मजाद है लेकिन आप एरपोर्ट पे आपको दो गंड़े पहले पहुंचना पड़ता है फिर यहां जाके वो टिकिट वो लेगे जो सब देना पड़ता है उसक बहुत अच्छा से हमें पहली बार निकला था तावेल के लिए तो काफी अच्छा लगा यह हम लेंड हो चुगे हैं कहां पर हो यह देखिए प्लैन अभी पुरा यहां से जाने के लिए लेकिन फिलाल हम पहुंच चुग है यह देखिए यह जो यूद के वीमान बोले जा यानि कि 6 महीने पहले हमने बुक करवा दिया था आने चाने का छे भी हजार पे हो रही थे और उनले पूर्ब आने के तीन अजार तो गाईस वैसे हमने बुक कर लिया था और गाईस देखिए हम पहुंचे हैं गुवा अएरपोट पे यहां पे जो काफी क्लीन दीख रहा ह बावा और यह जो बहुत बढ़िया एरपोट है और फिलहाल जो हम पहुंचे हैं इंड़ी ब्लैंड में काफी सस्ता होता हैं इंड़ी सारी करते सार्य गारिक वहां पर यह प्यादि का पहुंच जूए है लाद निकल निकल लेहा है और मैडम बोल रहे हैं अब देख रहे हैं तो अब देख रहे हैं तो अब देख रिंबूर्ट की यहां पर जो ब्लोग है वह पापी अच्छा सूट हुआ हमारा और यह वाल अप्लेन है जिसमें हम आये थे अब हम पहुंचे है गोवा एरपोर्ट पर अभी थोड़ी देर में हम लेंगे बाहर उसके बाद वह जो पिछे वह प्लेन दिखा दे रहे हैं उससे हम निकले हैं अभी थोड़ी देर में तो गाइस बने रही मेल चोदरी गासार और वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब आर ले सकते हो लेके लेघिज लेके बाद आपको भार लेकम ना अबार इकला होता है इसला है लेकिन यहिए हाने में कापी टाइम लगा यहाँ पर हमारा जो नगे ज़की लगें नगे रहे हैं मैं हमारा आ आच निगा शल्दी से पर आप यादि शल्दि क तो यहां से एक्सिट होने के लिए पहले हम हिकले देखिए गाइस खापना परा यहां कितने पॉब्लिक है आज आकरते गोवा में जो कि ट्रावल के डाइस काफी सारी पॉब्लिक है वह बहार आती है यहां कि फिल्हाल हम एक्सिट हो रहे हैं यहां से देखिए बाहर जाने के बाद हम एक टैक्सी या बस लेकर निकलेंगे अपने होटल के लिए अलंगत प अब करने के लिए अपने होटल के लिए अब यहां पर काभी तो कि यहां वे हमारी पल्टनों का पॉब तो गाइस हमारी पूरी टीम यहां पर उतर चुकिए है गोवा और बहुत एक्साइटिंग है घूमने के लिए लेकिन धकने के बाद हो जाएंगा भी तो गाइस देखो यहां पहुंच चुके हैं गोवा और बोल लिया वेल्कम तो गोवा तो गाइस देखिए यहां पर हम बस कवेट करके और बस आ चुकी है तो यह बस है हमें लेजाए कि कलंगत कम से कम यहां से हमें देड़ घंटा लगे जा कलंगत बीच तक जाने के लिए क्योंकि साम हो चुके है रात का टाइम है तो रास्ता भी काफी टाफिक होगा तो धीरे से चलेंगे और गाइस देखिए के सारे हमारे ट्रावेलर प्याट चुके है अब बस के अंदर तो गाइस बताई आप के कैसा लगा वीडियो आपको सब हम बैठ जाएंगे यहां से हमारे पास ट्रावेल वाले ने कम से कम ज्यादा पैसे लिए क्योंकि यहां से सब लोग आते हैं इतने ज्यादा लोग आते हैं तो ट्रावेल करना पड़ता है क्योंकि यहां से वहां जाना काफे अधीन है वाइस को पहले हम बैठ चुगे हैं सभी लोग तो यह देखिए गाई सब हपी है जाने के लिए और डाइवर साब बैठ चुग है जाने के लिए तो जियां से निकलते हैं जो कलंगर तक का रास्ता है वह बापी बढ़िया है देखिए प्रीच इतने बड़े सुपब है धरिया के उपर तो सही में आपको देखने में मज तो यह सारा नजार आपको देखना चालिये है तो सही में आपको एक बाद चरुगाई अपने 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 जब आपके दोस्त के साथ आते हैं यह देखें नाइवी तापी लियर हो चुके थे हमें आठ बच चुके थे तो यह नाइवी असाथ तहर दरिया का बाग दिखेंगाई समुम्हों के किता रही वसाइब श्रेट गुवा आपको पास पहुंच चुगे यहाँ आमारी पू कि यहाँ पे रहेंगे कैसरी वर्ण पादे लिए तो हमने अपना पहुंच चुगे हैं गोवा के लिए गाई तो गाई तो यहाँ हमारा परियासा बडल जो वहाँ पे अवलेबल है स्विंग पूल के साथ यहाँ पर बहुत बढ़ी स्विंग पूल है साथ में जोई करेंगे मस्ती और ना चेके और उसके पास यहाँ देख से दिल समुन्दर है तो प्रिये रहा और यहाँ पर रहेंगे हम सुन्दर सा पांच दिन राप बाहुत बढ़ीया रूम है अगर सबस्ति करेंगे हम स्विंग जिल समुन्दर है